प्रयाग्राज में त्रिवेनी का सबसे बड़ा स्नान पर्व मौनी अमावश्या की तैयारियां प्रयाग्राज के संगम तर्ट पर लगे माग मेले का सबसे बड़ा स्नान पर्व मौनी अमावश्या दे 21st of February को है आस्था के इस समागम में एक तरफ जहां ग्रहों का अद्भुत सयोग तो वहीं इस पर्व के पीछे नहित धार्मिक माननिता के कारण करोडों शुद्धालू इस दिन स्नान पर्व में एक करोड से अधिक शुद्धालू संगम में आस्था की दूब की लगाएंगे क्मेला प्रशासन ने इसके लिए अपनी तैयारियां पूरी कर ली है प्रयागराज के संगम तताज शाम से ही शुद्धालू की भारी घीर उमर रही है मागमेली की सबसे बड़े स्नान पर्व पर्व मौनी अमावश्या पर्पुन्य की दूब की लगाने यहां शुद्धालू का रेला पहुच रहा है मौनी अमावश्या में संगम में स्नान के धार्मिक महत्र की वज़े से हर कोई इसको निकाल में आस्था की दूब की लगा लेना चाहता है रही इस थितियों के आधार पर मौनी अमावश्या पर बन रहा ग्रहों का अधुद्ध सयोग भी इस बार्श अनचरी अमावश्या का सयोग बन रहे हैं इसके साथ ही माग मास की अमावश्या पर सालों बाद खपर योग चतुरगरही योग शदाश्टक योग वसमसप्तिक योग का शुबहद्बूत सयोग बन रहा है ओंगर्टर पतिनमा मौली अमवश्या का नहान 21 जन्वरी 2023 को मनाया जाएगा आज के दिन का विशेश महत्तों पढ़ रहा है क्योंकि सुबह दो बच के 23 बिनर से अमवश्या लग रही है जब उसके बाद सुगरियते शनिवार के दिन हो रहा है और यहां आमवश्या जो लग रही है वो मकर राशी में लग रही है मकर राशी शनी देव प्रधान को रही है यानि शनी देव का ही करे है अभी दो दिन पहले शनी देव गोचर जो है उनका वो कुम राशी में हुआ तो शनी देव ने अभी कुम्बराशी में प्रवेश किया, मकराशी में आमवस्या लग रही है, मकराशी में इस समय सूर्य, चंद्रमा और शुक्रदेव राजमान है और ये दिन भी साटर्डे का पड़ा, यानि कि शनीवार का, इसलिए आज के दिन इस आमवस्या का विशेश महत्वा आ रहा है मौनी आमवस्या का मतलब होता है, मौन रहे के, अगर हम अपने पित्रों को याद करते हैं, दान को निर करते हैं, गंगा नदी में नहाते हैं मौन रहते हैं, अपने इश्ट का ध्यान करना, अपने गुरु का ध्यान करना, और गुरु का ध्यान करते हैं, दान कुन्य करना, गंगा नदी में नहाना, और जित्ती बार हम गंगा में डुक्की लगाएंगे, वैसे साथ बार डुक्की लगाने का विशेश मात होता है, और जब हम गंगा नदी में टुपकी लगा रहे हूं उस सभी शनी देव का द्यान करें उन शंग शनिष्ट्राय नमा इस मंत्र का अगर हम जाप करते हैं तो शनी देव का आशिवरात प्राप्त होता है जिस उनी में शनी संबनिदी दोशो राहू संबनिदी दोशो पित्र संबनिदी दोशो उन जातकों के लिए भी आज के दिए दान कुन्य करना और गंगा नदी में नहाना विशेष्छ रिट कर ले農े करते हैं गुड का दान करते हैं या उनी वस्रों का दान करते हैं तो उपर वले का विशेश आशितवाद प्राफ होता है कोड़ी वक्तियों को दान करना काफी हित कर रहेगा मकर राशी के जात्पों के लिए दाने कुने का विशेश महत्वर रहेगा क्योंकि मकर राशी में ही यह आमवस से अलग रहेगे वैसे तो सभी के लिए हित कर होता है लेकिन मकराशी के जाकों के लिए तोड़ा सा ज़्यादा हिप कर देंगा, तो आज के दिन गंगानदी में इस नान अवश करिए, दानिपुने अवश कीजे, जितनी इच्छा होतना दान करिए, परन्तु अगर उनी वस्त्रों का दान करेंगी, तो ज़्यादा आशे बातों के मताबिक इस स्नान पर्व में एक करोड से अधिक श्रद्धालू संगम आ सकते हैं, भीर की तादाद को देखते हुई प्रशासन ने चाक चौबंद व्यवस्ता की है, पाँच हजार पुलिस कर्मियों सुरक्षा के लिए लगाए गए हैं, इसके अलावा ड्रोन से भी न संगम तट पर और अनिस्नान घाटों पर इसनान कर रहे हैं, इसके लिए हम लोगों ने एक व्रहत सुरच्छा योजना के अंतरगत उनके आने के और जाने के मार्ग प्रतक प्रतक निर्धारित की हैं, जिससे कोई स्टेंपीड आध की घटना ना हो, जब वो इसनान करें तो हम उनको सुरच्छित इसनान प्रदान करें, इसके लिए डिप वाटर बेरिकेटिंग, रिवर लाइन और जाल की व्यवस्ताएं संगम तट पर और अनिस्नान घाटों पर की गई हैं, इसके साथी जो रिवर लाइन्स हैं, उसके साथ साथ फ्लट कंपनीज के जवान, S इन्डियारिफ की टीमें व्यवस्तापित की गई हैं, साथी प्रशिचित गोता खुरू की नियुक की गई हैं, पब्लिक एडर्स सिस्टम के माध्यम से हम लोगों से लगातार अपील कर रहे हैं, कि रिवर लाइन्स के बियॉर जाके सनान न करें, जो हमारे सनान घाट प् सिसी टीवी कैमरों के माध्यम से हम लोगों ने आच्छादित किया हुआ है, जिसका फीड हम लोग 24x7 ICCC में ले रहे हैं, डोन कैमरों के माध्यम से चाहे अरेल का छेतर हो, जूसी का छेतर हो, संगम का छेतर हो, नजर रखी जा रही है, इसके अलावा एक अभिनव प्रय जी, एक हम लोगों के पास कंटिजिंसी प्लान है, अगर अश्रदालू के संख्या में अप्रत्याशित या अत्यदिक व्रद्धी होती है, तो हमारे पास 10 स्कीमे हैं, जिसका कि हम लोगों ने रियरसल भी कराया हुआ है, और उसके माध्यम से हम लोग इस प्रबंदन को प्रदेश की योगी सरकार इस माग मेले को भव्य और दिव्य बनाने में कोई कोर कसर सरकार नहीं छोड़ रही है, यही वज़े है कि शुधालूओ के लिए यहां मौनी अमावश्या विशेश इंतजाम किये गए है, खबर जगत के लिए एलन सिंग की रिपोर्ट